वीडियो अप्टिमाइजिशन का ही पार्ट टू है जिसके अंदर मैंने आपको पढ़ाया कि किस तरीके से हम आप्टिमम वैल्यू निकालते हैं अगला जो है वो है कॉन्वेक्स फंक्शन सो काण्वेक्स फंक्शन क्या होता हैं तो सबसे पहले तो इसके ओपर इइस्थियोरम है तो वो थियोरम हम समझेंगे फिर आगे करेंगे तो थियोरम है कि एक फंक्शन है आपका जिसके अंदर है वन माइनस लेमडा X1 plus lambda X2 वो less than यह equal to है किसके 1 minus lambda F function X1 plus lambda function x2 के यह आपका सिदा से हो कह रहा है तो कह रहा है कि prove that a non-negative weighted sum of the convex function is always convex तो इसका directly और तरहीं डारीकनी मतलब यह कि यह अपने को प्रूप करना है यह कि प्रूप देट कि रूप देट वह तक रूप धर ऊनोन नेगेटिव इसका स्टेटमेंट ए ज़नागेटिव रेटेरव वेटेर वेटेरव देटर सम अवफ कॉन। sum of the convex function is always मों हमेशा ही convex होता है तो यह हमें प्रूफ करना है तो step by step आप देखते रएए और मैं इसको प्रूफ करके दिखांगा तो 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 आपका सोलुशन है कि fx and gx दो फॉंक्शन है वारे पास में ठीक है fx and gx function है वह equal है hx equal to fx plus gx ठीक है let fx and gx be a two convex function यहां पर fx and gx क्या है to convex function let fx and gx be two convex function convex function अपने बाद में दो convex function है we have to prove we have to prove अपनों क्या प्रूफ करना है कि hx equal to fx plus gx भी एक क्या है convex function है एक convex function है यह हमें प्रूफ करना है ठीक है हमें यह चीज प्रूफ करनी है कि भाईया मालों कि fx and gx दो convex function है तो अगर इन दोनों का summation है वो भी convex function होगा यह का है प्रूफ देट अन नौन नेगटिव वेटेर्स सम अफ कॉन्वेक्स फंक्शन इस अल्वेस कॉन्वेक्स से नौन नेगटिव वेटेर्स कॉन्वेक्स फंक्शन है माली ठीक है तो सिर्स सिंज एफ एक्स एंड जी एक्स एफ एक्स एफ एक्स है और कॉन्वेक्स फंक्शन वो दोनों ही क्या है कान्वेक्स फंक्शन है है रा कॉन्वेक्स फंक्शन भी है भाएव हमारे पास में है कि io f1-όben टाक्स एक्स ओं बैस लैंड़ एक्स तू है लेस डेन वन माहिनिस लैंड़ ध स्वें PLUS LAMDA X2 और इसी तरीके से अपना GX भी है GX भी क्या है 1- LAMDA X1 PLUS LAMDA X2 LESS THAN 1- LAMDA GX1 PLUS LAMDA GX2 ऐसे ही है अब to proof हम दोनों कोई अपन कोई प्रूफ करना है है कि HX is also a convex function to prove हमें दो चीज़ गीवन है HX is a convex function convex function तो हमें क्या प्रूफ करना है कि HX sorry H one minus lambda क्योंकि उन दोनों का साम है लेंडा एक्सवन एक्सवन एक्सवरी एक्सटू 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 है यह हमें प्रूफ करना है तो हम कंसिडर करते हैं लेफ्ट हैंड साइड से लेके चलते हैं एलेचस से हैं एलेचस में क्या है एज one minus lambda X1 plus lambda X2 ठीक है एज को कर लिया अपनोंने F प्लस G क्योंकि है अपना given है ठीक है सो इसको हमने वो माल लिया एक्सवन प्लस एक्सटू अब बैने क्या किया एक बार इसको इसके साथ में और एक बार इसके साथ में सेपरेट कर लिया f 1-lambda x1-lambda x2 plus g 1-lambda x1 plus lambda x2 यह हमारा आ गया given अब मैं क्या करता हूं यह कि इसको अंदर गुसाता हूँ और तो हम देखते हैं कि जो constant होता है वो तो बहार आ जाता है ठीक है और यह हो जाएगा fx1 इसी तरीके से constant बहार और यह होगा fx2 यह बन इसी तरीके से g को भी अंदर हमने दखेला तो 1-lambda gx1 plus lambda बाहर gx2 ठीक है यह हो गया अब मेरा दोनों में से 1-lambda common आ रहे हैं तो 1-lambda common आ गया और मैं इन दोनों को साथ में लिख देता हूँ fx1 plus gx1 plus यहां पर इसमें से lambda यहां से इन दोनों में से lambda common लेकर और मैं इसको मतलब साथ में लिख दो x2 plus gx2 ठीक हो इसमें से और इसमें से 1-lambda बाहर आ रहा था इसमें से common लेकर मैंने बाहर लिख दिया ठीक है आप अब उपर अपनोंने यह hypothesis लिया था कि फिकॉस एच एक्स एक्स प्लस जी एक्स ही लिया था तो x1 की जगह पर x1 हो जाएगा यहां पर सो 1-lambda x x1 plus lambda h x2 ठीक है और यहीं हमें प्रूफ करना था सो यह आगे आरेजस हैंस प्रूट सब्सक्राइब बहुत इंपोर्टन ठीक है आप यह याद करके जाएं लब समझ के जाएं तो आप कर पाऊगे एक्साम में अच्छा एक इसके अंदर नोट करने वाली बात है मैं नोटिस में लिख देता हूं को नोट करें कि फंक्षन अगर आपका है एक से आर वरी कर रहा है is said to be a constant function is said to be to be a constant function कब if constant function if जो आपका function है f है वो greater than or equal to 0 है for all x belong to x ठीक है तो यह एक important aspect है अच्छा है इसका differentiation इसका differentiation double differentiation अगर एक से बढ़ा है ठीक है अगर एक greater than उसके है तो यह क्या हो जाएगा आपका एक constant function हो जाएगा ठीक है सबसे पहला क्यूशन है आपको पूछा है कि आपको एक function दे रखा है कि माल लीज़े यह function है आपको प्रूफ करना है कि यह क्या है एक convex function है तो किस तरीके से प्रूफ करोगे आप इसको कि सबसे पहले हम इसको थोड़ा सा सही से लिख लेता है लोग टू एक्स है तो इसको लिख लेता हूं में एक्स लॉग लॉग एक्स और नीचे आजाएगा आपका लॉग एक्स तो अब यह वाला constant हो जाएगा तो बहार आ जाएगा और बाकि इसको अपना राम से सॉल्यूट कर पाएं क्योंकि हमारे पास लोग टू कर डिफ्रेंशेशन नहीं होता है तो अब मैं सिंगल डिफ्रेंशेशन करूंगा इसका से वन अपन लोग एक्स का डिफ्रेंशेशन तो यह तो वन हो जाएगा और यह बच्छे का लॉग एक्स प्लस यह अपना लोग इवर्ण आद लिए लिखने के जरुवतनिया लोग ईलिखने के जरुवतनियों बेस में आप लॉग एक्स भी लिख करते है उसको और फिर एकस ऐसे ऐसी और इसका हो जाएगा वन बाए एक्स एकसे एकस कड़ गया ठीक है तो अब मेरे को इसका डबल डिफ्रेंशेशन कर तो वो क्या है यह वन लॉक एक पाउड़ दो अब दें माल लीजे पंडिशन एक्स ग्रेटर देन जीरो तो यह डबल डैश जो होगा यह भी क्या होगा ग्रेटर दैन और इक्वल टू जीरो तो उस केस में एफ इस कॉन्वेक्स आपका एफ क्या हो गया जब एक्स जीरो से बढ़ा है तो यह डबल डैस भी क्या है जीरो से बढ़ा है जीरो से बढ़ा है जीरो से बढ़ा है जैसे जैसे एक्स की वैल्यू बढ़ेगी वैसे वैसे मतलब यह टेंस करता जाएगा किसकी तरफ जीरो की तरफ तो इनीशली अगर एक्स की वैल्यू और बाकि जैसे जैसे x की value बढ़ती जाएगी ग्राफ अगर देखेंगे तो वन से यह किस की तरफ जाता रहेगा जीरो की तरफ ऐसे infinity तो तो मैं कह सकता हूं f is a convex function ठीक है so this is it for today's video thank you and have a good day